नमस्कार सभीको आज की इस वीडियो में हम हिंदी की पाठे पूस्तक रिमजिम पांच के पाठ दो हशलों के त्योहार के प्रशनोंतर करने जा रहे हैं हम इससे पहले वाली वीडियो में सभी प्रशनों को पढ़ चुके हैं देख चुके हैं उनका मोखिक उत्तर राप्त कर चुके हैं कि किस क्योस्टन का क्या अंसर रहेगा किस तरह से उसका अंसर दिया जाना है और इस वीडियो में हम जैसा कि पिछली वीडियो में बताया था कि जो क्योस्तों नांसर हमें लिख लेने चाहिए जो कहानी के उपर होंगे वो हम लिखेंगे तो ये वीडियो उसके लिए है कि प्रशन उतर जो हम नौट्स में लिखेंगे यानि देखिए मैंने बता दिया हम यहां वो प्रशन लिखेंगे जो पार्ट पर अधारित है नेक्स्ट अब पहली हेडिंग दी गई थी मोशम का अंदाज देखिए हेडिंग मोशम का अंदाज पहला क्योशन था आमारे लिए खिचडी में अईशन जाड़ा हम पहले कभी न देखनी यहां तुम खिचडी से क्या मतलब निकाल रही हों यहां एक लड़की के लिए बात थी लेकिन अगर एक लड़की मैं यहाँ पर यह मतलब निकाल रही हूँ तो लड़की लिखेगी मैं यहाँ पर यह मतलब निकाल रहा हूँ तो लड़का लिखेगा उसी की वजाए हमें एक common sentence बना लेते हैं उत्तर होगा उत्तर लिखी गई इस बात के आधार पर उपर लिखी गई बात के आधार पर खिचड़ी का मतलब क्या होगा मकर संक्रांती से है next question क्या कभी ऐसा हो सकता है कि सुरज बिलकुल ही न निकले अगर ऐसा हो तो हो तो मतलब हाँ ऐसा होगा तो answer में भी हमें ऐसे ही देना है हाँ ऐसा हो सकता है कि सुरिय दिखाई ही न दे और सुरिय कभ दिखाई नहीं देता और ऐसा तब होता है कभ होता है जब यह योगम हो गया तब जब बहुत ठंड के समय चार और कहरा चाया हो फोग हो समोग हो जब बर्शात का मोशम हो रहा हो यानि बर्शात आने वाली हो और आश्मान में घने काले बादल छाए हुए हो यानि बादल बहुत ज्यादा हो जिसकी वज़े से सुरिय दिखाई ही न दे या तब कब जब वातावरण में धूए समोग के और प्रदूशन की चादर यानि एक लेइर सी बन गई हो च्छाही हो तो इन समय पर सुर्य बिल्कुल दिखाई नहीं देता तो यह कैसे समय होते हैं जब हमें सुर्य निकलता दिखाई अंड़ का देख्ते हैं बाहर देखने से समय का पता इसलिए नहीं चल रहा था क्योंकि बाहर ठंड बहुत ज्यादा थी और ठंड में क्या था फोग हो गया था ठंड हो गी थी लोग गर से बाहर नहीं निकल रहे थे और दिरे दिरे जैसे वो सुरज की गर्मी होती उस समय पर वो उठते गर से बाहर निकलते काम करते वो अभी तक धूप भी नहीं निकली थी इसलिए ठंड अभी तक बढ़ी हुई है धूप आ जाती है किस तरह से लगाते हैं जिनके पास गड़ी नहीं होती वे सुरिये की रोशनी इतारित जंत्रमंत्र जो दिल्ली में जंत्रमंत्र है वे यह स gleich शुरदय बनाकर या सुरिये घड़ी से लगाते हैं यह देखिए सुरिय घड़ी अब इसमें एक स्टिक लगी हुई है इसका मनलब क्या है जैसे इधर सन है तो इसके उपर रेज पढ़ेंगी तो इधर सेड़ो बनेगी तो वह इधर है तो यह मोर्निंग का टाइम है और इधर जो वह वेस्ट में चला जाएगा सन अकॉर्डिंग टू नेक्स्ट तिल यानि अन के बारे में अनाजों के बारे में तो फचली के ट्योहार पर तिल का बहुत महतो होता है पाथ में executing किन रूपों में इस्तेमाल किया जाता है पता करूं अब देखते हैं तिल का ट्योहार पर बहुत महतो होता है इसका उत्तर है तिल का त्योहार पर बहुत महतो होता है पानी में तिल डाल कर सनान करना आग में तिल डालना तिल दान करना और तिल के पकवान बनाना पकवान यानि भोजन में यूज करना अब यह तो सारा इसका उत्तर हो गया पहले का बहुत महतो होता ह दूसरी बात तिल का किन किन रूपों में इस्तेमाल किया जाता है तिल कैसे तिल बीज के रूप में डिरेक्ट सीड के रूप में यूज होता है कुटे रूप में तिल कुटा बना करके और तेल के रूप में तिल का तेल निकाल लिया जाता है और तेल के रूप में भी प्रि बोलेंगे क्या तुम जानते हो और यह कोमन दोनों के लिए भी होगा क्या तुम जानते हो कि तिल से तेल बनता है और किन चीजों से तेल बनता है और कैसे बनता है हो सके तो तेल की दुकान में जाकर पूछो अब देखो उत्तर में हां मैं जानता हूं मैं जानती हूं या हम जानते हैं कोमन की तिल का तेल निकालते हैं मसीन की साहता से निकालते हैं या कूट के उसको प्रेसराइज करके निकालते हैं बलकि तिल के साथ साथ कई चीजों से तेल निकाला जाता है और किन चीजों से तेल बनता है कई चीजों से निकाला जाता है औ नमबर 5 बादाम नमबर 6 फल फूल और नमबर साथ विबिन वनस पतियों से तेल निकालते हैं वेजिटेशन ओयल सफोला वगर नेक्स एक और था कि परमुख शहरों के परमुख पक्वान जो हमने एक वीडियो बना ली उसमें भी आपने देखा कि परमुख शहरों के परमु मस्कुलिन यानि पुलिंग शब्द पेड़ा आगरा का पेठा हैदराबाद की दम बिर्यानी की दम बिर्यानी ना की हैदराबाद की दम बिर्यानी नहीं हैदराबाद की दम बिर्यानी मैसूर का मैसूर पाक अमरीच सर्क के नान छोले के मतलब बहुवचन के नान और छोल वह मक्य की रोटी सर्सों का साग साग मतलब सागू सबजी कलकत्ता के रसगुले मुंबई का वड़ा पाओ विकानेर की भुजिया और नमकीन नई दिल्ली के छोले भटूरे चेन नई का मसाला डोसा जैपूर का दाल बाटी चूर्मा और पटना का लिटी चोका तो यह थे प बताना चाहूंगा कि आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को सब्सक्राइब करने को कहें चैनल को थाकि आपकी तरह वो भी लोग इस चैनल का फाइदा उठा पाए और ज्यादा से ज्यादा आगे आने वाली जो कोमन वीडियो जो एक क्लास के बेस में नहीं होंगी सब के ल थैंक यू फर यूर स्पाउट थैंक यू